Yes guys, a very good day to all of you. अभी हम लोगों ने एक नया टॉपिक स्टार्ट किया है और ये टॉपिक रहेगा NPO का। बहुत बच्चे मुझे अलग-अलग तरीके से इश्यूज क्रिएट ला रहे हैं, प्रॉब्लम्स ला रहे हैं, सर ये चैप्टर बताइए, ये टॉपिक बताइए। सर हमारे एक सिंपल सा रूल रहता है, जहां हमें ज़्यादा व्यू आवर्स मिलेंगे हम उसको आगे फॉलो करते हैं, हमारे को भी अपना चैनल चलाना है, राइट। सो इसलिए मैंने एक नया टॉपिक निकाला। ये एक यूनिवर्सल टॉपिक है, ये टॉपिक ट्वेल्थ में भी काम आएगा, बीकॉम में भी काम आएगा, सीए में भी काम आएगा। यहाँ पे मैं आपको इस चैप्टर का स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक का पूरा बेस सिखाने वाला हूँ। स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक का पूरा का पूरा बेस यहाँ आप, यहाँ पे मैं आपका कवर कर दूंगा। आपको खाली इतना फोकस करना है कि आप इस चैप्टर के पूरे कॉन्सेप्ट सीख जाए। हम यहाँ पे सम्स करेंगे नहीं, हम खाली कॉन्सेप्ट देखेंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट, जिससे आपका चैप्टर स्टार्ट से लेके एंड तक खत्म हो जाएगा। गलती से भी लास्ट तक का सुनना मत रह, छोड़ना, पूरा इंपॉर्टेंट टॉपिक मैक्सिमम मैं लास्ट में पूरा समराइज करने वाला हूं। तो जब हम बात करते हैं NPO की, NPO मतलब Non Profit Organization या फिर not for profit organisation, दोनों की दोनों बात वही होती है। ये कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जिनको प्रॉफिट नहीं कमाना है, तो इसको हम लोग Non Profit Organization भी बोल सकते हैं या फिर इसको हम लोग not for profit organisation भी बोल सकते हैं। दोनों चलेगा, नॉन प्रॉफिट भी not for profit भी, दोनों वैलिड है, दोनों चलेगा। अब ये ऑर्गेनाइजेशन बेसिक्स करते क्या है सर? ये प्रॉफिट कमाने के मोटिव से अपनी डीलिंग्स को कैरी ऑन नहीं करते हैं, इनका दूर दूर तक कोई विचार नहीं होता पैसे कमाने का। अब बात समझ लो, अभी तक हम लोग जब ACCOUNTS में फाइनल ACCOUNTS बनाते थे तब हम लोग बनाते थे पहला अकाउंट ट्रेडिंग अकाउंट, हम दूसरा अकाउंट बनाते थे पीएनएल अकाउंट और हम तीसरा बनाते थे balance sheet. That was a statement, right. अब जब ये पर्टिकुलर तरह की फर्म को ट्रेडिंग करना ही नहीं है भैया, we are not doing buying and selling, हम ट्रेडिंग नहीं करेंगे, तो ये अकाउंट बनाने की जरूरत खत्म हो जाती है। इनका मोटिव प्रॉफिट कमाने का है ही नहीं, तो पीएनएल अकाउंट क्यों बनाना, तो ये अकाउंट बनाने की जरूरत खत्म हो जाती है। इनके पास एसेट्स लायबिलिटीज तो रहेंगे, कैपिटल फंड तो रहेगा, तो बैलेंस शीट तो हम बनाएंगे, बट ये दो अकाउंट एलिमिनेट हो जाएंगे। तो इनकी जगह हम क्या करेंगे? इनकी जगह आपके पास दो ऑप्शंस आते हैं, मैं दोनों ऑप्शन आपको बताऊंगा। मैंने इस पूरे चैप्टर को तीन पार्ट में डिवाइड किया है, part one, part two and part three. ढंग से सुनते रहना, किसी भी हालत में मिस मत करना। एक एक पार्ट को मैं डिटेल में यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूं। सबसे पहला पार्ट आने वाला है पार्ट वन, ओके। वो मैं बताने वाला हूं कि हमने ट्रेडिंग अकाउंट और पीएनएल अकाउंट को किससे रिप्लेस किया है। दो ऑप्शंस होते हैं हमारे पास। पहला हो जाता है receipt and payment account और दूसरा हो जाता है इनकम एंड Expenditure account.
डिटेल में पढ़ेंगे आराम से, कोई टेंशन नहीं है। Receipt and payment account and income and expenditure account में एक एक को सिखाऊंगा, राइट। पहले हम बात करेंगे receipt and payment account की। Receipt and payment account is just cash book. ये same to same cash book है, बिल्कुल मत सोचना कि कुछ नया है। So receipt and payment is just cash book, ये सिर्फ और सिर्फ कैश बुक है, आपको कैश बुक की तरह ही इस अकाउंट के अंदर सोचना है। कैसे करेंगे, इधर आ जाएगा डेबिट में सब आ जाते हैं रिसीट्स, क्रेडिट में सब आ जाएगी payments, same as cash book, amount column दोनों में रहने वाला, nothing new. Opening cash balance होगा या ओपनिंग बैंक बैलेंस होगा तो यहां लिखा जाएगा, क्लोजिंग कैश बैलेंस होगा या क्लोजिंग बैंक बैलेंस होगा तो यहां लिखा जाएगा। जब जब आपको पैसा मिलेगा मतलब रिसीट्स हो रही है, प्लस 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 प्लस। जब जब पेमेंट हो रहा है, आप किसी को पैसा दे रहे हैं, माइनस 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 माइनस, मतलब जब जब पैसा आएगा हम प्लस करेंगे, डेबिट करेंगे, जब जब पैसा जाएगा हम क्रेडिट करेंगे। It is same to same as cash book. आपको सोचना ही नहीं है ये करंट ईयर का है, एडवांस है, अरियर्स है, आउटस्टैंडिंग है, no no no, doesn't matter. पैसा आया डेबिट प्लस, पैसा गया credit minus, that's it, as simple as that. It is just a simple cash book. ये एक कैश बुक है, उसके सिवाय यहाँ पे आपको कुछ भी करना नहीं है। आपको ओपनिंग कैश बैलेंस देंगे, आपको ट्रांजैक्शंस देंगे, आपको क्लोजिंग कैश बैलेंस निकालना होगा, आपका सम वहां पे फिनिश हो जाता है। That is just receipt and payment account. इसलिए don't forget, is just a basic cash book. मैं वापस से लिख रहा हूं, ये सिर्फ एक बेसिक कैश बुक है, उसके सिवाय ये कुछ भी नहीं है। इसको कैश बुक ही मानना, उसके सिवाय कुछ नहीं है। This is receipt and payment account. ये वो N G Os, N P Os बनाते हैं जिनके पास पैसा आता है, पैसा चला जाता है, उनको पैसे कमाने का है नहीं। सो दे आर लीस्ट कंसर्न कि कौन सा एडवांस है, कौन सा अरियर्स है, उनको मतलब नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे कोई मेंबरशिप नहीं होती है। आते हैं, पैसे खर्चे कर देते हैं, खत्म। डोनेशंस मिले, हमने स्पेंड कर दिया, मैटर फिनिश, राइट। सो ये वो एनजीओज बनाते हैं जिनको प्रॉफिट लॉस कुछ होना नहीं होता है, जो भी रिसीट्स मिलते हैं वो डोनेट कर देते हैं आगे, तो वो बनाएंगे receipt and payment account. Second वाले पे जाते हैं। अब हमारा सेकंड अकाउंट हो जाता है इनकम एंड Expenditure account. हमारा दूसरा अकाउंट हो जाता है इनकम एंड Expenditure account. ध्यान से देखना यहाँ पे वापस से, इनकम एंड Expenditure account एक तरह का पीएनएल अकाउंट है। यस यस यस, ये एक तरह का पीएनएल अकाउंट है, बट इसमें आप पीएनएल के व्यू से मत सोचना, मतलब बनाना पीएनएल ही है, बट आप बिजनेस के व्यू से मत सोचना, आप एक समाज, एक ट्रस्ट, एक क्लब के व्यू से सोचना कि आप कोई बिजनेस नहीं चला रहे हो, आप कोई समाज के भवन को या समाज की प्रॉपर्टीज को मैनेज कर रहे हो, या आप कोई क्लब चला रहे हो, क्रिकेट क्लब, कोई भी पर्टिकुलर क्लब है आपका, उस क्लब को आप मैनेज कर रहे हो, उसके व्यू से सोचना। एक्सपेंडिचर्स सब डेबिट में आएंगे, और इनकम सारी की सारी क्रेडिट में आएगी। देखो ये भी ध्यान रखना, लोग गड़बड़ी करते हैं। कैसी गड़बड़ी करते हैं? इन receipt and payment को receipt and payment बोलते हैं, हम लिखते भी भैया receipt and payment ही है, कोई टेंशन नहीं है। बट इनकम एंड एक्सपेंडिचर को बोलते इनकम एंड एक्सपेंडिचर है, बट लिखते एक्सपेंडिचर एंड इनकम है। नब्बे परसेंट बच्चों के मैंने मिस्टेक्स देखी है, इनकम एक्सपेंडिचर बोलेंगे, नीचे भी इनकम एक्सपेंडिचर लिख देंगे और पूरा अकाउंट उल्टा बना देते हैं, फिर लास्ट में पता चलता है गलती की है। ध्यान रखना वैसा नहीं होना चाहिए। इसको बोलेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर, ACCOUNTS बनते एक्सपेंडिचर और इनकम के। डेबिट में सब एक्सपेंसेस आते हैं और क्रेडिट में सारी इनकम्स आते हैं, तो प्लीज मिस्टेक्स मत करना। तो हमारा एक्सपेंडिचर जो होगा वो डेबिट में आ जाएगा और हमारी इनकम जो होगी वो क्रेडिट में आ जाती है, राइट। अब इसमें सेम पीएनएल की तरह करना है, मतलब अगर आउटस्टैंडिंग होगा, जैसे कि भैया यहाँ पे हमारी इनकम होती है Subscription, कोई हमारे कोई इवेंट को सब्सक्राइब करता है या हमें कोई मेंबरशिप फीस मिलती है तो Subscription जो मिलेगी हम वो लिखेंगे, प्लस अगर कोई Subscription आउटस्टैंडिंग है इस साल के मिलना बाकी है उसे प्लस किया जाएगा। लास्ट ईयर में कुछ एडवांस आ गई थी तो भैया उसको माइनस किया जाएगा। मतलब सेम पीएनएल जैसे हमने सैलरी पे की है, ठीक है भैया जो सैलरी लिख दो, किसी को सैलरी देनी बाकी आउटस्टैंडिंग है तो जो आउटस्टैंडिंग है उसको प्लस कर दो, नेट अमाउंट बाहर लिख दो। हमने रेंट दिया तो भैया ठीक है रेंट यहाँ पे लिख देंगे। कुछ रेंट हमने एडवांस दे दिया तो एडवांस रेंट तो इस साल के एक्सपेंस नहीं है, माइनस कर दो, नेट अमाउंट बाहर लिख दो। तो आपको सेम पीएनएल जैसे सोचना है, आउटस्टैंडिंग होगा तो प्लस करेंगे, एडवांस होगा तो माइनस करेंगे, same to same PNL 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 बनाना है। अगर डिफरेंस डेबिट में आ गया, मतलब हमारी इनकम ज्यादा एक्सपेंसेस कम है, तो उसे कहा जाता है सरप्लस, उसे कहा जाएगा सरप्लस। वही अगर डिफरेंस क्रेडिट साइड में आ जाएगा उसे कहा जाएगा डेफिसिट, उसे कहा जाता है डेफिसिट। तो अगर डिफरेंस डेबिट में आएगा that would be termed as surplus, और डिफरेंस क्रेडिट में आएगा that would be termed as deficit. Credit में आना मतलब एक्सपेंसेस ज्यादा है, इनकम कम है तो खर्चे ज्यादा है, कमाई कम है तो डेफिसिट, वाइस वर्सा। अगर इनकम ज्यादा है एक्सपेंसेस कम है तो ऑटोमेटिकली वो सरप्लस में गिना जाएगा। So this is your part one. यहाँ पे हमने दो अकाउंट बनाने सीखे हैं, पहला हमने सीखा है receipt and payment account, दूसरा हमने सीखा है इनकम एंड Expenditure ACCOUNT. आप एटलीस्ट 20% अपना चैप्टर का कर सकते हो इस बेसिक आइडिया के साथ। This is my part one of income NPO. अब मैं आऊंगा सेकेंड पार्ट पे, ये पार्ट बड़ा ही मेरा फेवरेट है, ध्यान से सुनना, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। सो अब मैं आने वाला हूं मेरा part two of this chapter. सब लोग ध्यान से सुनेंगे पार्ट टू क्या है। हमारा पार्ट टू है फंड अकाउंटिंग। इसको मैंने खुद ने नाम दिया है फंड अकाउंटिंग का। मैं इसे फंड अकाउंटिंग कहना इसलिए प्रेफर करता हूं क्योंकि यहाँ पे हम फंड्स की बात करते हैं। जब भी एक एनजीओ होता है, एक NPO होता है, एक not for profit organisation होता है, उसका खर्चा फंड से निकलता है, डोनेशन से निकलता है, उसको लोग पैसा देते हैं, राइट, किसी ना किसी रीजन से लिए। अब अगर फंड की यहाँ पे दो कहानियां होती है, फंड की यहाँ पे दो बातें होगी। अगर आपको फंड मिला जाता है किसी स्पेसिफिक रीजन के कारण तो वो फंड को अलग ट्रीट करना है, और फंड आपको नॉर्मली मिल जाता है, कोई कंडीशन अटैच नहीं, उसको अलग ट्रीट करना है। तो हमने दो फंड यहाँ पे बनाए हैं। पहला हो जाता है जनरल फंड, सबसे पहला वाला होगा जनरल फंड, और दूसरा वाला होता है स्पेसिफिक फंड।
दूसरा होगा स्पेसिफिक फंड। अब इसमें क्या होने वाला है, specific fund is the fund जिसके साथ में एक कंडीशन अटैच्ड है कि ये पैसा इस काम में ही यूज होगा, दैट इज स्पेसिफिक फंड। जबकि जनरल फंड जनरली है, लो भैया पैसा रखो जो भी अच्छे काम में लगा दो, that is general fund. Example मैं देता हूं, अगर मैंने किसी पर्टिकुलर NPO में, किसी पर्टिकुलर क्लब में जाके, क्रिकेट का क्लब है, मैंने वहां पे जाके 5 लाख डोनेट किया, मैंने कहा ये 5 लाख से तुम्हें सिर्फ जीतने वाली टीम को प्राइज देने हैं, गिफ्ट देने हैं, so that is a specific fund. उस फंड को मैंने सपोज नाम दे दिया प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन फंड। ये हो जाता है एक स्पेसिफिक फंड। भैया ये फंड सिर्फ और सिर्फ प्राइस देने के काम में आएगा, दूसरे किसी मतलब से ये फंड यूज नहीं होना चाहिए। So this is specific fund. जबकि मैंने ऐसे ही गया, मेरे को लगा अच्छा अच्छा क्लब है, अच्छा खिला रहे बच्चे, अच्छे खेल रहे हैं, मैंने 5 लाख का चेक पकड़ा दिया। उसने पूछा सर चेक ऐसे डोनेशन लगा दो अच्छे कामों में, राइट। सो उस फंड को कहा जाता है जनरल फंड। उसको हम लोग लिख देंगे जनरल फंड नाम से ही, उसके लिए कोई अलग से नाम नहीं बनाया जाएगा क्योंकि उस पर्टिकुलर फंड के साथ में कोई कंडीशन अटैच्ड नहीं है। अब अब आप सोचोगे सर क्या मतलब फर्क पड़ता है, दोनों है तो फंड ही, क्यों अलग अलग बाइफर्केट कर रहे हैं? Let let me complete, wait, कुछ ना कुछ लॉजिक होगा 100%। हमको जब फंड मिलता है ना, वो फंड कोई जरूरी नहीं कि ऑन द स्पॉट यूटिलाइज होता है, हम उस फंड को कुछ टाइम तक रखते हैं, 6 महीने 8 महीने साल भर बाद में उसका यूटिलाइजेशन का टाइम आता है। तो हम क्या करते हैं, for a short period of time उस फंड को हम कहीं ना कहीं पे इन्वेस्ट कर देते हैं। तो अगर मैंने प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन फंड को मैं इन्वेस्ट करूंगा तो मैं उसको नाम दूंगा प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन फंड इन्वेस्टमेंट। भैया जो मुझे पैसा प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन के लिए मिला उसको मैंने कुछ टाइम के लिए किसी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या किसी बॉन्ड्स वगैरह में इन्वेस्ट कर दिया, उसे कहा जाएगा प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन फंड इन्वेस्टमेंट। जबकि अगर मैं जनरल फंड को कहीं पे इन्वेस्ट करूंगा तो उसे कहा जाता है जनरल फंड इन्वेस्टमेंट, उसे कहा जाएगा जनरल फंड इन्वेस्टमेंट। ये भी इन्वेस्टमेंट वापस से एक फिक्स सिक्योरिटीज में करते हैं, ज्यादा रिस्क वाले जगह हम लोग इन्वेस्टमेंट करते नहीं है। अब मुद्दा ये होता है कि चलो भाई इन्वेस्टमेंट आपने कर दिया, हर तरह के इन्वेस्टमेंट से हमें दो तरह की अर्निंग्स होती है, हर तरह की इन्वेस्टमेंट से दो तरह की अर्निंग्स रहेगी ही रहेगी। पहला, हमें उससे मिलता है इंटरेस्ट, राइट, शेयर्स होंगे तो आपको मिलेगा डिविडेंड, डिपेंड करता है, मतलब कुछ ना कुछ इंटरेस्ट या डिविडेंड जैसा कुछ मिलेगा। और उस फंड को बेचने पे, उस इन्वेस्टमेंट को बेचने पे या तो आपको प्रॉफिट होगा या उसको बेचने पे आपको लॉस होगा। तो दो तरह के इनकम एक्सपेंसेस होते हैं, ये सेम आपको यहाँ पे भी रहना ही है, यहाँ पे कुछ अलग नहीं होना है। अगर आपने यहाँ पे भी जनरल फंड को इन्वेस्ट किया है तो या तो आपको उस पर इंटरेस्ट मिलेगा या उसको बेचने पे आपको प्रॉफिट या फिर लॉस होगा, होना ही होना है उसको बेचने पे प्रॉफिट या फिर लॉस। अब मुद्दे की बात आती है यहाँ पे, प्रॉफिट लॉस होगा या फिर इंटरेस्ट मिलेगा, इसका ट्रीटमेंट कैसे करना है वो दोनों में अलग है। आप अभी तक सोच रहे थे ना मैंने क्यों दो बाइफर्केशन की है, इसके लिए।
अगर आप स्पेसिफिक फंड में हो, अगर स्पेसिफिक फंड से आपको किसी भी तरह का इंटरेस्ट मिल रहा है, आपने स्पेसिफिक फंड को कहीं पे इन्वेस्ट किया, जैसे मैंने किया था प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन फंड इन्वेस्टमेंट, इस इन्वेस्टमेंट पे मुझे कोई भी इंटरेस्ट मिलेगा वो इंटरेस्ट जाने वाला है फंड के अंदर, उस इंटरेस्ट को मैं और कहीं नहीं लिखूंगा, वो इंटरेस्ट फंड में प्लस हो जाएगा। वाइसा वर्सा उस इन्वेस्टमेंट को बेच के मुझे कोई भी प्रॉफिट या कोई भी लॉस होगा, मतलब मुझे किसी भी तरह का फायदा या किसी भी तरह का नुकसान होगा, वो फायदा और नुकसान भी जाने वाला है यहीं पे, वो फायदा नुकसान भी यहीं पे जाने वाला है, मतलब हमारे फंड में प्लस हो जाएगा। मैं आपके लिए एक बैलेंस शीट बना के आपको बताता हूं। सपोज मेरी बैलेंस शीट ऐसी है, मैंने आपके लिए क्रिएशन किया है, मेरे पास था प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन फंड, ठीक है, ये मेरे पास था 5 लाख का। अब मुझे इस पे सपोज करो इंटरेस्ट मिला तो मैं प्लस कर दूंगा इंटरेस्ट 50,000 का। सपोज उसको बेचने पे मुझे 20,000 का प्रॉफिट हुआ तो मैं प्लस कर दूंगा प्रॉफिट 20,000 का, और मेरा टोटल फंड हो जाएगा अब 5,70,000 का। तो मैंने क्या किया, जो भी फायदा या नुकसान, इंटरेस्ट या डिविडेंड जो भी हमें स्पेसिफिक फंड के इन्वेस्टमेंट से मिलता है वो उस फंड में प्लस होगा, वो उस फंड में एडजस्ट होगा, जबकि ऐसा जनरल फंड में नहीं होता है। अगर जनरल फंड से कोई भी इनकम हो रही है, इंटरेस्ट या डिविडेंड मिल रहा है या किसी भी तरह का प्रॉफिट या लॉस हो रहा है, वो जाता है इनकम एंड Expenditure ACCOUNT से। मतलब अगर आपको फायदा हुआ तो आप लिखोगे इनकम में, मतलब आप लिख दोगे प्रॉफिट, या फिर आपको मिला है profit on sale of investment. Loss हुआ तो आप लिख दोगे यहाँ पे एक्सपेंडिचर में। आपको इंटरेस्ट मिला है तो आप लिख दोगे भैया मुझे इंटरेस्ट मिला है। जैसे कि इस केस में मुझे 20,000 प्रॉफिट हुआ और मुझे 50,000 इंटरेस्ट मिला, सपोज हमने माना है तो उसको हम यहाँ लिखेंगे। तो अगर जनरल फंड के इन्वेस्टमेंट पे कोई भी खर्चा या कोई भी कमाई हो रही है, कोई भी इनकम या कोई भी एक्सपेंसेस हो रहे हैं, वो ऑटोमेटिकली इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाता है, जबकि स्पेसिफिक फंड के इन्वेस्टमेंट से हमें किसी भी तरह का इनकम हो रहा है या किसी भी तरह की लॉसेस हो रहे हैं, वो जाएगा फंड के अंदर, वो एडजस्ट होता है फंड के अंदर। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। मैं चाहूंगा एग्जाम्पल छोड़ के एक बार आप इतना पॉज करके आराम से कॉपी कर लो। This is very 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 important. बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, कभी बैलेंस शीट में ले लेते हैं, कभी इनकम एंड एक्सपेंडिचर में ले लेते हैं, तो उसका बेसिक रीजन यही है। अगर जनरल होगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर और स्पेसिफिक होगा तो आपको हमेशा बैलेंस शीट में उस फंड में ही एडजस्ट करना रहेगा। This was my part 2। आप मानो मत मानो, मैंने आपके चैप्टर को 60% फिनिश कर दिया है। अगर आप कॉन्सेप्चुअली मेरे साथ बैठे हो तो मैंने 60% कर दिया। बच्चा लोग घबराना मत, अगर वीडियो 2 बार 3 बार देखना भी पड़े कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, प्लीज डू दैट, क्योंकि मैंने आपको पूरा इन डिटेल लॉजिक चीज, लॉजिकल आंसर्स दिए हर पर्टिकुलर चीज के कि क्यों ऐसा किया जाता है, right. So this was my part 2। अब मैं लास्ट टॉपिक पे आऊंगा। इस टॉपिक के बाद में मैंने आपको NPO का पूरा बेसिक सिखा दिया है। सम्स करना वो आपका काम रहेगा, किसी दिन लाइव सेशन भी रखेंगे एक एक सम्स के लिए, बट फिलहाल थियरी मैंने पूरी फिनिश कर दी है। इसके बाद में आप सम्स कर सकते हो अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गए हो तो। So coming to my next topic, that is my third topic. आप मानोगे नहीं, ये पार्ट 3 बच्चों को बड़ा परेशान करता है, बहुत बच्चे परेशान होते हैं। इस पार्ट 3 का नाम है subscription अकाउंटिंग।
इसका नाम है Subscription अकाउंट। पता नहीं बच्चे इसमें इतना दुखी हो रखे होते हैं क्योंकि ये है भी थोड़ी सी पेचीदा चीज है, मैं एक्सेप्ट करता हूं, बट तो भी इजी है, टफ नहीं है। Subscription बेसिकली होता है, हम जब एक NPO चलाते हैं हमें पैसा मिलता है, प्रॉफिट्स मिलते हैं, डोनेशंस मिलते हैं, मेंबरशिप्स मिलते हैं, उसे Subscription कहा जाएगा। अगर आपको कहीं से कोई मेंबरशिप फीसेस मिल रही है, दैट इज Subscription। Subscription बनाने के बहुत सारे तरीके होते हैं। नॉर्मली आपके स्कूल्स में, आपके कोचिंग्स में आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर बना के सिखाया जाता है। मैं वो नहीं बनाता, मैं लेजर बना के सिखाता हूँ, मेरा फेवरेट है। देखो ऐसे करना आप, आपको जब भी Subscription अकाउंट कहा जाएगा उसको हम एक लेजर के फॉर्म में बनाएंगे। अब Subscription अकाउंट के लेजर की सबसे बड़ी खास बात यह है कि Subscription अकाउंट के ledger is a merger of both debtors ledger as well as creditors ledger. अब आप पूछोगे सर ये क्या मजाक कर रहे हो? यस, क्योंकि Subscription में कुछ लोगों का Subscription मिलना बाकी है जो हमारे डेटर्स होते हैं, कुछ लोगों का Subscription हमें एक्स्ट्रा मिल चुका है जो हमारे क्रेडिटर्स होते हैं। इसलिए Subscription अकाउंट दोनों का मर्जर होता है, it's a merger of debtors as well as creditors account. इसलिए दोनों अकाउंट को साथ में बनाओ, एक झटके में आंसर सॉल्व होगा, एक झटके में। देखो मैं सिखाता हूं आपको। पहले बात करते हैं डेटर्स की, मतलब जिनका Subscription मिलना बाकी है। हमें पता है डेटर्स का ओपनिंग बैलेंस डेबिट में आता है, क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट में आता है। तो अगर आउटस्टैंडिंग Subscription होगा तो उसका ओपनिंग बैलेंस आप लिखोगे डेबिट में, जितना भी होगा उतना। और वैसे ही आउटस्टैंडिंग Subscription होगा उसका क्लोजिंग बैलेंस आप लोग लिखोगे क्रेडिट में, राइट। जो भी क्लोजिंग बैलेंस आने वाला है, मैं थोड़ा सा इसको और बेहतर तरीके से लिख देता हूं जिससे आपको समझने में ज्यादा जोड़ना पड़े। हम्म, तो अगर क्लोजिंग कैपिटल होगा तो वो आ जाएगा क्रेडिट में, अगर आउटस्टैंडिंग Subscription का क्लोजिंग होगा तो वो आएगा क्रेडिट में, आउटस्टैंडिंग Subscription का ओपनिंग होगा वो आएगा डेबिट में। It's a debtors account, right? Debtors का opening debit, closing credit, that's it. वैसे ही एडवांस में अगर हमें किसी ने दे दिया है तो वो क्रेडिटर है, मतलब अगर एडवांस Subscription आपको मिल रहा है, राइट, तो एडवांस Subscription का ओपनिंग आने वाला है क्रेडिट में, जबकि एडवांस Subscription का क्लोजिंग आने वाला है डेबिट में। It's a creditors account. Creditors का ओपनिंग क्रेडिट में आता है, क्लोजिंग डेबिट में आता है, मैंने वही किया है। सो एडवांस को हम यहाँ पे हम क्रेडिटर्स किससे मानेंगे? हम एडवांस वाले को मानते हैं क्रेडिटर, और डेटर्स किसे मानेंगे? हम आउटस्टैंडिंग वाले को मानते हैं डेटर्स। कॉमन सेंस, इसमें कुछ लिखने वाली बात भी नहीं थी, वो तो लिख दिया ऐसे ही मैंने, राइट। सो आउटस्टैंडिंग होगा तो डेबिट में आएगा, एडवांस होगा ओपनिंग तो क्रेडिट में आएगा, और क्लोजिंग उल्टी जगह पे, राइट। अब आपको जो भी बैंक से Subscription मिलता है इस साल, ये मत सोचना कौन सा मिला है कौन सा नहीं मिला, डजंट मैटर। जितना भी पैसा आपको मिला है इस साल Subscription के दौर, वो पैसा पूरा का पूरा आप यहां लिख दो कि भैया मुझे Subscription के सामने इस साल इतना पैसा मिला है, और ऑटोमेटिकली आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर में आने वाला फिगर यहां आ जाएगा। जो भी फिगर यहां आएगा उसको सीधा यहां से उठा के इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्रेडिट साइड में आप लिख सकते हो, मतलब इस साल की आपकी इनकम इतनी होगी।
इस साल की आपकी इनकम इतनी होने वाली है। सो आप चाहो तो डायरेक्टली इसको वहां ले जाके लिख सकते हो, उसमें कोई भी प्रॉब्लम होगी नहीं। This is the simplest way of doing subscription account. Please prepare a ledger. मैं स्टेटमेंट गलत नहीं है, मैं बिल्कुल नहीं बोलूंगा स्टेटमेंट गलत है, बट कंफ्यूजन उसमें ज्यादा होता है, इसमें कम होता है। क्योंकि स्टेटमेंट जब आप बनाओगे आप इस तरह से लिखोगे। अगर आपने इनकम एंड Expenditure ACCOUNT बनाया तो आप अगर स्टेटमेंट फॉर्म कर रहे हो तो आप इस तरह से लिखोगे। आप सबसे पहले लिखोगे भैया बैंक से कितना मिला, वो आप लिख दोगे। फिर आप ऐड करते हो दो चीजें, एडवांस का ओपनिंग ऐड करोगे और आउटस्टैंडिंग का क्लोजिंग ऐड करोगे। फिर आप लेस करोगे वापस से दो चीजें, आप लेस करते हो आउटस्टैंडिंग का ओपनिंग लेस करोगे और एडवांस का क्लोजिंग लेस करोगे। अब आपने रट तो लिया, बट आपको कोई पूछेगा ऐसा क्यों किया तो आपके पास लॉजिक नहीं आता। इसलिए मैं इस चीज को रिकमेंड कम करता हूं, जबकि है तो ये ऊपर वाली चीज ही है, कुछ अलग नहीं है, बट इसमें लॉजिक ढूंढने में मेहनत लग जाती है। इसलिए मेरे हिसाब से this is the best one, ये चीज सबसे बेस्ट होती है करने के लिए। इसलिए मैं नीचे वाले को एक बार के लिए खारिज कर दूंगा, मैं उस चीज को आपके बुक से हटा दूंगा। मैं नहीं चाहूंगा कि आप ये वाला बनाएं, मैं हंड्रेड परसेंट चाहूंगा कोई भी एग्जाम क्यों ना देते रहो, आप हमेशा जो मैंने सिखाया लेजर बनाना आपके लिए ज्यादा फेवरेबल होगा, लेजर बनाना आपके लिए ज्यादा पीसफुल रहेगा। So prepare subscription ledger account. अगर ये आप बनाओगे आपकी गलती होने के चांसेस बहुत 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 हद तक कम हो जाएंगे। बाकी पेपर आपको लिखना है, आप गलती करने में बहुत माहि-, माहिर हो, कुछ ना कुछ करके गलतियां कर ही लेते हो, but then too this is the best way of doing this topic. ठीक ठाक है, this was my third topic. और इसके साथ में एक तरह से सब्सक्रिप्शन बताने के बाद में आपका चैप्टर वर्चुअली एक बार खत्म हो गया है। अब आप लोग चाहो, आपने पहले कभी सब-, ये NPO किया होगा तो आप ये वीडियो देख के अब आप वापस से NPO में कॉन्फिडेंस के साथ स्टार्ट कर सकते हो, राइट। सम्स वगैरह थोड़े टेक्निकल रहेंगे, करते रहना थोड़ा सा जोर पड़ेगा, बट देन टू इतना जोर नहीं पड़ेगा अगर आपने ये सब एक बार मेरे से सुन लिया है तो। ठीक है गाइस, बताइएगा मुझे आपको कैसा लगा, और आपको मुझसे कुछ जानना हो, कुछ सीखना हो तो प्लीज कमेंट्स में लिखते रहिएगा। ठीक ठाक है, आज के लिए इतना ही रखेंगे। Bye bye for the day.